महंगाई के इस महामारी में जहां लोग महंगाई के लिए हाय हाय कर रहे हैं वही रईसों का एक वर्ग ऐसा भी है जो महंगी से महंगी चीज़ों के शौक रखते हैं वही कुछ चेज़े ऐसी भी हैं जिने रईस से रईस लोग खरीबने से पहले 10 बार सोचते हैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे ही कुछ बहुत महंगी चीज़ों के बारे में लेकिन उसे पहले हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की निटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले इसकी कीमत है 25 मिलियन डॉलर इस घड़ी में 874 अलगलग रतनी शामिल है जिनमें 11 से 15 केरट तक के 3 दिल के आकार के हीरे शामिल है ये हीरे एक पैटन बनाते हैं और घड़ी के चेहरे को प्रकट करने के लिए फूलों की पंखडियों को तरह खुलते हैं हिस्ट्री सुप्रीम याच 4.8 मिलियन वर्थ हिस्ट्री सुप्रीम दुनिया की सबसे महंगी नाव है एक मलेशियाई व्यापारी ने से बनाने के लिए स्टूर्ट हुजेज को निफ्त किया मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक वो शक्स शांगरी ला होटेल्स एंड रिजोर्ट्स के अरभपति निर्माता रोबर्ट कुकर इस याच को बनाने में तक्रीबन 3 साल का समय लगा 30 मीटर की नौका बनाने में 3 साल लगे और इसके लिए लगभग 1,00,000 किलोग्राम ठोस सोने और प्लेटिनम की जरूरत पड़ी याच के निचले हिस्से पर इस लक्जूरियस बनाने के लिए सोने की पतली परत लगाई गई है एक डाइनिंग एरिया, रेलिंग और यहां तक की एंकर सभी में सोने की जलक दिखाई देती है याच के इंटीरियर इतना भव्या है कि डिजाइन के एक उधारन के रूप में में स्लिपिंग एरिया की खास बात ये कि वहां की दिवार उलकापंड के पत्थर से बनी है और उसे एक अच्छा लुक देने के लिए उस पर टी रैक्स जो की डैनासोर की प्रजाती है कि हड्डियों का धाचा भी रखा गया है दुनिया के सबसे अमीर विक्ती और अमेजन के मुख्या जेव बेजोस ने लौस एंजलेस में 16.5 करोड डॉलर यानि 11.5 करोड रुपे से भी ज्यादा का आलेशान घर बेवरले हिल्स खरीद है ये इस एक शेत्र में संपत्ति का निया रिकॉर्ड है अमेरिके अख़बार वाल स्ट्रीट जनरल के खबर के मुटाबिक बेजोस ने इस आलेशान घर को मीडिया कारोबारी डेविड गेफेन से खरीद है इसमें कहा गया है कि लौस एंजलेस में किसी रहाइशी संपत्ति का अब तक सबसे महगा सा होता है भारते करन्सी में इसकी कीमत लगभग 14 रवां की गई है यह तो भारत में चाय या कॉफी के दिवानों की कमी नहीं उन मेंसे कुछ ऐसे है जो खास किसम की चाय या कॉफी पीना ही पसंद करते है ऐसे खास किसम की कॉफी का एक नाम है ब्लैक आईवरी कॉफी जिसे उत्तरी थाइलेंड की एक कमपनी Black Ivory Coffee Company Limited के दौरा बनाया जाता है Black Ivory Coffee के कप की कीमत 5 से 10 जार रुपे की बीच है अब आप सूच रहे होंगे इसमें इसी क्या खास्यत है जो इसे सबसे महंगा और सबसे अलग बनाती है तो हम आपको बता दें वो है इसकी मैनुफेक्चरिंग, इसकी मैनुफेक्चरिंग में हाथियों का इस्तिमाल किया जाता है जिहां अपने सही सुना हाथियों का इन कॉफी बीन्स को हाथियों को खिलाय जाता है, हाथी कॉफी बीन्स को नहीं पचा पाते और अपनी लीद में बीन्स के साबुत दाने निकाल देते हैं हाथी की लीद से कॉफी बीन्स को कलक्ट किया जाता है और अच्छी तरह फर्मेंटेशन, क्लिनिंग के बाद बेच दिया जाता है ब्लैग आईवरी का ही प्रोसेस उसे दूसरी कॉफी ब्रैंड से अलग बनाता है बढ़ती आवादी के कारण घड़ती जमीन पर बनते छूटे से छूटे मकानों के कस्से आज कल आपने सुने होगे लेकिन आज हमें कैसे मकान की बात करने जा रहे जो पूरी दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा घर है हम बात कर रहे हैं ला लियोपोल्ड की ला लियोपोल्ड जो फ्रेंच रिवेरिया मिस्तित दर इस घर का इतिहाद बहुत पुराना है इस 1902 में किंग लियोपोल्ड ने बनवाया था घर करीब 18 एकड़ जमीन में फ्याला है ये घर योरॉप को सबसे बड़ा घर माना जाता ह किंग लियोपोल्ड के बाद इस घर को कई अलग लग लोगों ने खरीदा और उसे अपने अपने पसंदेदा आर्खिटेक्चर में रिनोवेट करा है आर्थिय करन्सी में इसे 62 अरब रुपा में आका जाता है आपने आज तक बहुत महंगी से महंगी कार देखी होगी सुनी होगी लेकिन आज हमें कैसी कार सारी सारी कार नहीं बलकि कार के ऐसी नंबर प्लेट के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके कीमत में आप एक नहीं बलकि कई बड़ी बड़ी लगजीरियस कार्स खरीच सकते ह दुनिया के सबसे महनी नंबर प्लेट का नंबर है F1 जो 1904 में अस्तित्यों में आई है और अभी अभी ये नंबर प्लेट लंदन के एक कार डिजाइनर वियापारी अफजल खान के पास है जिसे इन्होंने लगबग 132 करोड रुपा में खरीत है तो आज के लिए इतना ही जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो